हैलो बच्चों, मैं हूँ आपकी हिंदी टीचर Anju Madam और मेरे क्लास में आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। हिंदी विषय की जानकारी देना मेरा उद्देश्य है और मेरे इस उद्देश्य को सफल बनाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। आज हम लोग पढ़ेंगे मनीषा कुलश्रेष्ठ के द्वारा लिखी कहानी बिगड़ैल बच्चे के उद्देश्य के बारे में। इससे पहले मैंने इस कहानी के सारांश को पढ़ा चुका है और उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है। जिन बच्चों ने कहानी के सारांश को नहीं समझा है वे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, लिंक को क्लिक करें और पूरे सारांश को अच्छी तरह से समझें। तो बिना देर किए आज का विषय आरंभ कर रही हूँ। उद्देश्य। मनीषा कुलश्रेष्ठ की श्रेष्ठ कहानियों में से एक है बिगड़ैल बच्चे, जिसमें दो पीढ़ियों के अंतराल, उसकी मानसिकता को लेकर कुछ प्रश्न उठाए गए हैं। पिंक सिटी ट्रेन में सफ़र कर रही लेखिका के साथ तीन युवा भी थे। कौन-कौन थे? एक लड़का रोजर, लड़की लीजा और उसका छोटा भाई छुटकू। उन तीनों की लापरवाही को देखकर लेखिका के मन में विरक्ति का भाव पैदा होता है। उन्हें लगता है कि इन युवाओं ने कभी अनुशासन में रहा ही नहीं और स्वयं पर गर्व होता है कि उन्होंने अपने बेटे और बेटी को सुरक्षित तथा कठोर अनुशासन में रखकर महान कार्य किया है। फिर वह अपराध बोध से भर जाती है कि इसी कारण उसकी बेटी दब्बू बन गई है। लेखिका की बेटी का नाम क्या है? नीसी। साधन संपन्न होते हुए भी उसे एक एक पैसे के लिए पति के सामने हाथ फैलाना पड़ता है। लेखिका ने यह बतलाया है कि बच्चों के स्वाभाविक विकास के लिए उसे स्वच्छंदता देनी चाहिए ताकि बच्चे स्वयं को पहचानें, आत्मनिर्भर बने। यानी जब हम किसी बच्चे का पालन पोषण कर रहे हैं तो सिर्फ अनुशासन के के अधीन रख कर के बच्चे को हम बड़ा नहीं कर सकते हैं। उसके संपूर्ण विकास के लिए, उसके समग्र विकास के लिए उसको थोड़ी बहुत स्वतंत्रता देनी होगी। जब वह स्वतंत्र होकर थोड़ा जिएगा तभी वो सही और गलत को परख सकेगा। हम अभिभावक का यह उद्देश्य होना चाहिए कि बच्चे को सही और गलत की पहचान करना सिखाएं। अगर हम बच्चे को गलत और सही की पहचान करना नहीं सिखाएंगे, उसे स्वतंत्रता नहीं देंगे, तो बच्चे जो हैं दब्बू प्रकृति के बन जाएंगे, क्योंकि उन्हें समझ में नहीं आएगा कि जब वो घर घर से बाहर निकलते हैं तो गलत क्या है और सही क्या है, उसकी पहचान ही नहीं कर पाएंगे।
लेखिका अलवर स्टेशन पर उतरकर मिल्क केक खरीदती है, परंतु चलती ट्रेन में नहीं चढ़ पाने की वजह से क्या होता है, वो गिर जाती है। ऐसे समय में वे तीनों युवा ही उसकी सहायता करते हैं, जिन्हें वे लापरवाह, संस्कारहीन समझ रही थी। लेखिका ने यह बतलाया है, युवाओं में फालतू जोश नहीं है, इनमें अक्ल है और हिम्मत भी है। इनके अंदर प्राचीन संस्कार, दया, ममता, सेवा, सहायता सब कुछ जिंदा है। वे अपने संस्कारों से हटे नहीं हैं, वे अपने जोश को समाज के लिए बेहतर इस्तेमाल कर सकते हैं। बिगड़ैल बच्चे कहानी में लेखिका ने इस बात की तरफ हमारा ध्यान खींचा है कि हम जो कहते हैं कि हमारी पीढ़ी दिन पर दिन बदतमीज होती जा रही है, संस्कार बचे ही नहीं हैं, यहाँ पर किसकी गलती है? ये सवाल लेखिका ने उठाया है कि हम अपने युवाओं को दोष तो देते हैं कि वे बदतमीज हो रहे हैं, इन्हें अपने संस्कारों का ख्याल नहीं है, परंतु ऐसा जो कुछ हो रहा है इसके लिए दोषी कौन है? किसका दोष है, माता-पिता का या बच्चे का? लेखिका ने यह बतलाया है कि हमारी युवा पीढ़ी के चरित्र निर्माण के लिए अगर माता-पिता समय निकाले तो आज यह स्थिति नहीं होती। यानी कहने का अर्थ है कि माता-पिता जो होते हैं अपने बच्चे के चरित्र के विकास के लिए समय नहीं निकालते, वे अपने में व्यस्त रहते हैं। यदि वे समय निकाल कर बच्चों को सही पाठ पढ़ाए तो हमारी युवा पीढ़ी जो है संस्कारवान अवश्य बनेंगे। सिर्फ आज के युवा पीढ़ी को कोसने से कोई फ़ायदा नहीं है, बल्कि हमें उसे नवीन संस्कार सिखाने होंगे। सिर्फ युवा पीढ़ी को कोस लेने से हमारी समस्या का अंत नहीं हो जाता, हम बच नहीं सकते, हमारा दोष खत्म नहीं होता। आज के युवा कल के नागरिक हैं। युवा के साथ देश का संबंध माता और पुत्र का संबंध है और उसी के समान ही होना चाहिए। उनका जीवन केवल अपना नहीं है, पूरे देश का है, पूरे समाज का है, राष्ट्र का है। अतः हमारा दायित्व है कि युवा पीढ़ी का उचित मार्गदर्शन करें, क्योंकि हमारा पूरा देश, हमारा पूरा समाज जो है उसका भविष्य जो है इन्हीं युवाओं पर टिका हुआ है। लेखिका ने यहाँ पर युवाओं के खुलेपन और लापरवाही से, यानी इनकी लापरवाही की ओर जो इशारा किया है कि इनकी लापरवाही इन्हें खतरों की तरफ धकेलती है। यानी लेखिका ने यह भी बतलाया है कि आज की युवा पीढ़ी जो इतने लापरवाह होते हैं, ये लापरवाही जो है खतरे का आमंत्रण देती है, खतरे को बुलाती है। क्या ट्रेन, क्या बस, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, हर जगह ये खुलापन ही जो होता है वो खतरे को बुलावा देता है और इस कारण कभी-कभी आत्महत्या तक की भी नौबत आ जाती है। लेखिका का यह उद्देश्य है कि आज की युवा पीढ़ी इस खुलेपन से, इस लापरवाही से स्वयं को बचाए। इस प्रकार बिगड़ैल बच्चे कहानी में लेखिका ने आज के युवा पीढ़ी की समस्याओं को बतलाया है। साथ ही साथ माता-पिता को भी अपने बच्चों के प्रति कर्तव्य का निर्वाह करना होगा, उन्हें स्वतंत्रता देनी होगी, क्या सही है क्या गलत है इसकी पहचान करानी होगी, उसका सही मार्गदर्शन करना होगा, इस बात की ओर भी इशारा किया है। तो उम्मीद करती हूँ बिगड़ैल बच्चे कहानी का उद्देश्य आपको भली भांति समझ में आ गया होगा। मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब अवश्य करें। बिगड़ैल बच्चे कहानी के शीर्षक की सार्थकता को लेकर मैं अगले वीडियो में आपके सामने फिर से उपस्थित रहूँगी। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ है। धन्यवाद।